कि हम सिर्फ अपने नेता को नहीं बचाना चाहते हैं मीडिया वालों मैं आप से खास करके कहना चाहता हूँ हम अपने नेता को नहीं बचाना चाहते हैं एक कहावत है सच को आच नहीं होता है हमको अपने नेता की चिंता नहीं है हमारा नेता कुछ गलत नहीं किया और सरकार उसका कुछ गलत नहीं कर सकती इस बात को याद रखिएगा हमको अपने नेता की चिंता नहीं होती है और हम इस सरकार को कहते हैं साहेब हर चीज का एक मंतर नहीं होता है बीजेपी चाहती है कि हर नेता पे एक ही जंतर का इस्तेमाल कर ले तो मैं भाजपाईयों को कहना चाहता हूँ रे भाजपावा लो ये राहूल गांधी हैं इंद्रा गांधी के परिवार से आते हैं राजीव गांधी के बेटा हैं आतंकवाधी से नहीं डरे तुम तो वैसे भी माफी मागने वाले लोग हो भाई तुमसे क्या डरेंगे यार कि मोदी जी को कोई साधू बता दिया है कि विपक्च के सारे नेताओं पे एक ही कैपसूल इस्तेमाल किजिए एक कैपसूल सबके उपर बड़ावर लागू नहीं होता है सब धान 22 पसेरी नहीं होता है इनको लगता है कि एक बार E.D. भेज देंगे तो कॉंग्रेस पार्टी डर जाएगी कॉंग्रेस के कारकरता डर जाएंगे और चुप हो करके बैठ जाएंगे कि देखो देखो इसके नेता के उपर E.D. आ गया है तो कारकरता को कौन पूछता है कॉंग्रेस पार्टी के अंदर इस बात क्या जज़वा है कि अगर हम देश को अंग्रेजों से आजाद करा सकते हैं तो इस देश को हम अंग्रेजों के चापलूसों से भी मुक्त कराएंगे इस बात को याद रखिएगा इस बात को याद रखिएगा कि आपने देश के साथ जो खिलवार किया है उस खिलवार के खिलाफ है हम और ये देश की जो परिस्थिती है इस परिस्थिती पे मुखळ ओकर के हमारे नेता बोलते हैं इस बात का हमको गर्ब है कि सरकार के सामने बिना जुके कोई लड़ता है और करके तो उसका नाम राहुल गांधी है उसको डराना चाहते हैं उसको डराना चाहते हैं उसको जुकाना चाहते हैं जावेद अख्तर ने लिखा है एक हमारी एक और उनकी मुल्क में हैं आबाजे दो दो आवाज है एक वो आवाज है जो इस देश को बेचना चाहता है वो देश के सरकार में बैठे हुए है एक वो आवाज है जो देश को बचाना चाहता है वो सरकों पे खड़ा है वो जंतर मंतर पे बैठा हुआ है वो सत्यागरह कर रहा है Congress Party की लड़ाई सिर्फ अपने नेता को बचाने की लड़ाई नहीं है Congress Party की लड़ाई इस देश को बचाने की लड़ाई है वो देश जिस देश को गांधी ने बनाया है जिस देश को नहरू मौला नाबुल कलाम आजाद ने बनाया है उस देश को बचाने की दा लड़ाई है कॉंग्रेस पार्टी को ले करके भाजपा लगातार परचार करती है कि अगर कॉंग्रेस किसी चीज का बिरोध कर रहा है तो सही होगा तो आप बताईए हम भाजपा का बिरोध करते हैं देश के संबिधान का समर्थन करते हैं और उस संबिधान को हमने बनाया है कॉंग्रेस पार्टी ने बनाया है इसलिए एक कहावत कही जाती है जाके पैरन फटे विवाई वो का जाने पीड पड़ाई जो पार्टी देश को आजादी दिलाई है वही पार्टी इस देश की आजादी की रक्षा कर सकती है इसी आसा और उम्मीद के साथ कि सत्त और अहिंसा के रास्ते पर चलेंगे सत्यागरह के रास्ते पर चलेंगे जूट को हराएंगे जूट पे सच भारी है सत्यागरह जारी है यह सत्यागरह जारी रहेगा बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत धन्यवाद